Hello student, Kalyani IAS academy online platform पर आपका स्वागत है। मैं हूं लखन दायमा, आपको mppsc mains exam के लिए सेकंड पेपर का फर्स्ट पार्ट पढ़ा रहा हूं, जिसका नाम है संविधान शासन व्यवस्था, राजनीति तथा प्रशासनिक संरचना। फ्रेंड, आज के टॉपिक में हम आपको पढ़ाएंगे निर्वाचन आयोग। निर्वाचन आयोग को पढ़ाने से पहले हम आपको ये बताएंगे कि अब हम इकाई दो शुरू कर रहे हैं, ठीक है। और इस इकाई दो के अंतर्गत कौन-कौन से टॉपिक मध्य प्रदेश लोक सेवा आयोग के द्वारा सम्मिलित किए गए हैं, तो एक टॉपिक, जितने भी टॉपिक हैं इन टॉपिक पर एक नज़र आप देख लीजिए, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर इकाई दो, इकाई दो में सबसे पहला टॉपिक है आपका भारत का निर्वाचन आयोग, ठीक है। इसमें हम आपको बताएंगे कि भारत का निर्वाचन आयोग की स्थापना कब होती है, संविधान में किस भाग में और किस अनुच्छेद में इसका प्रावधान है, और इसके कार्य एवं शक्तियां कौन-कौन सी हैं, ठीक है, ये सब हम आपको इसके अंतर्गत बताएंगे। दूसरा टॉपिक होगा कि नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक। फिर इसके बाद में तीसरा टॉपिक आता है इसमें संघ लोक सेवा आयोग, मध्य प्रदेश लोक सेवा आयोग और नीति आयोग, ठीक है। इसके बाद फिर अगले टॉपिक है इस इकाई दो में भारतीय राजनीति में धर्म, वर्ग, नजातीयता, भाषा एवं लिंग की भूमिका। इसके बाद फिर भारतीय राजनीति में राजनीतिक दल एवं मतदान व्यवहार, सिविल सोसाइटी एवं जन आंदोलन। इसके बाद फिर अगला टॉपिक होगा राष्ट्रीय अखंडता तथा सुरक्षा से जुड़े मुद्दे, ठीक है फ्रेंड। तो इस प्रकार से इकाई दो में ये इतने टॉपिक हम कवर करेंगे। तो इसमें सबसे पहले शुरू करते हैं हम निर्वाचन आयोग, ठीक है। और जो निर्वाचन आयोग है तो इसी को निर्वाचन सदन भी कहा जाता है। तो निर्वाचन सदन, भारत का निर्वाचन आयोग या इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया, ठीक है। तो ये कहाँ पर है, तो इसका मुख्यालय दिल्ली में है फ्रेंड। और हमारे संविधान में कहाँ पर इसका प्रावधान है ये हम आपको आगे बता रहे हैं। तो देखिए इसमें निर्वाचन आयोग, तो निर्वाचन आयोग हमारे भारत में यह एक संवैधानिक संस्था होती है और हमारे भारतीय संविधान में निर्वाचन आयोग के रूप में एक स्थायी एवं स्वतंत्र निकाय के रूप में इसका प्रावधान किया गया है, ठीक है। इसका अर्थ क्या हुआ, तो इसका अर्थ है कि जो निर्वाचन आयोग होता है हमारे भारत का, तो भारत का निर्वाचन आयोग एक स्वतंत्र निकाय है और स्थायी निकाय है, ठीक है। और यह एक संवैधानिक निकाय है। संवैधानिक निकाय का अर्थ है कि इसका वर्णन हमारे भारतीय संविधान में किया गया है, ये आपको ध्यान रखना है। इसके बाद फिर भारतीय संविधान में निर्वाचन आयोग के कार्य एवं शक्तियों का वर्णन किया गया है।
ठीक है, इसके बाद फिर जनप्रतिनिधित्व अधिनियम 1950 एवं जनप्रतिनिधित्व अधिनियम उन्नीस सौ इक्यावन के द्वारा भारत के निर्वाचन आयोग की शक्तियों का विस्तार किया गया है। ये आपको ध्यान रखना है। तो एग्जाम में आपसे क्वेश्चन पूछ सकता है तीन नंबर में कि हमारे भारत का जो निर्वाचन आयोग होता है तो इसकी शक्तियों का विस्तार किस अधिनियम के तहत किया गया है, तो आपको ध्यान रखना है जनप्रतिनिधित्व अधिनियम उन्नीस सौ इक्यावन। इस अधिनियम के तहत निर्वाचन आयोग की शक्तियों में विस्तार किया गया है। ठीक है फ्रेंड, तो ये तो इसकी सामान्य जानकारी थी। अब इसके बाद देखिए कि जो निर्वाचन आयोग होता है इसका संविधान में प्रावधान कहाँ पर है या इसका संवैधानिक प्रावधान क्या है। ठीक है, तो हमारे भारतीय संविधान के भाग पंद्रह में, ठीक है, तो संविधान के भाग पंद्रह में अनुच्छेद तीन सौ चौबीस से लेकर अनुच्छेद तीन सौ उनतीस के खंड क तक भारत के निर्वाचन आयोग का प्रावधान किया गया है। ये आपको ध्यान रखना है इसमें। इसके बाद फिर इसकी स्थापना कब होती है, तो इसकी स्थापना फ्रेंड 25 जनवरी 1950 को की गई थी, याद रखना। और इसी तिथि से फिर या इसी तारीख को राष्ट्रीय मतदाता दिवस के रूप में मनाया जाता है। ठीक है, तो 25 जनवरी 1950 को भारत के निर्वाचन आयोग की स्थापना की गई थी। इसका मुख्यालय कहाँ पर है, तो इसका मुख्यालय याद रखना निर्वाचन सदन अशोक रोड नई दिल्ली इसका मुख्यालय होता है। ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है फ्रेंड, इंपॉर्टेंट है। ठीक है, इसके बाद फिर इसका उद्देश्य क्या है, तो इसका उद्देश्य है कि देश में स्वतंत्र एवं निष्पक्ष चुनाव संपन्न कराना, ये निर्वाचन आयोग का मुख्य उद्देश्य होता है। तो तीन नंबर में आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि निर्वाचन आयोग के संवैधानिक प्रावधान के बारे में लिखिए। तो अगर तीन नंबर में आपसे क्वेश्चन पूछा जा रहा है तो आपको तीन नंबर में सिर्फ इतना लिखना है। आ रहा समझ में? ये आपको ध्यान रखना है फ्रेंड। अब इसके बाद देखिए कि चुनाव आयोग एक अखिल भारतीय संस्था है, क्योंकि यह हमारे भारत में संसद तथा राज्य विधानमंडल के दोनों चुनावों के लिए समान रूप से उत्तरदायी है। इसका अर्थ क्या हुआ, तो इसका अर्थ है कि जो हमारे भारत का निर्वाचन आयोग होता है ये हमारी संसद का चुनाव, तो संसद मतलब हमारी लोकसभा, राज्यसभा और हमारे राष्ट्रपति, इन तीनों का ही चुनाव संपन्न कराता है भारत का निर्वाचन आयोग। ये आप ध्यान रखिएगा फ्रेंड। इसके बाद उपराष्ट्रपति का चुनाव भी हमारे निर्वाचन आयोग के द्वारा ही संपन्न कराया जाता है। इसके बाद राज्यों के विधानमंडल, तो राज्यों के विधानमंडल में दोनों सदन, तो दोनों सदन कौन कौन से, विधानसभा और विधान परिषद, इनके चुनाव भी हमारे भारत का निर्वाचन आयोग ही करवाता है। ठीक है, फिर इसके बाद में हमारे राज्यों में जो ग्राम पंचायत का चुनाव होता है, जनपद पंचायत का चुनाव होता है, जिला पंचायत का चुनाव होता है। इसके बाद फिर नगरीय निकायों में नगर निगम, नगर पालिका, नगर पंचायत के चुनाव होते हैं। तो इनके चुनाव राज्य के निर्वाचन आयोग के द्वारा संपन्न कराए जाते हैं फ्रेंड। याद रखना, एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जा चुका है कि जो स्थानीय निकाय होते हैं, स्थानीय निकाय में दो कौन कौन से, एक तो हमारे पंचायती राज और दूसरा होता है नगरीय निकाय। ठीक है, तो जो ग्रामीण सरकार होती है या पंचायती सरकार होती है और इसके बाद में नगरीय सरकार होती है, इनके चुनाव कौन करवाते हैं? तो इनके चुनाव हमारे जो राज्य का निर्वाचन आयोग होता है, तो राज्य का निर्वाचन आयोग इनका चुनाव संपन्न कराता है। हमारे भारत का निर्वाचन आयोग ग्राम पंचायतों का चुनाव नहीं कराता। हमारा भारत का निर्वाचन आयोग जिला पंचायत, जनपद पंचायत, नगर निगम, नगर पालिका, ठीक है, नगर परिषद, इनके चुनाव हमारे भारत का निर्वाचन आयोग नहीं कराता है। ठीक है फ्रेंड, ये आपको ध्यान रखना है। ठीक है, अब इसके बाद देखिए इसमें आगे कि हमारे संविधान के भाग पंद्रह में, तो भाग पंद्रह का नाम क्या है? तो भाग पंद्रह का नाम होता है निर्वाचन। ठीक है, और भाग पंद्रह में किस अनुच्छेद से किस अनुच्छेद तक प्रावधान किया गया है? तो संविधान के अनुच्छेद तीन सौ चौबीस से लेकर अनुच्छेद तीन सौ उनतीस के खंड क तक इसका प्रावधान किया गया है। ठीक है, अब संविधान के भाग पंद्रह के अनुच्छेद तीन सौ चौबीस में क्या लिखा हुआ है या इसमें किसका प्रावधान किया गया है? तो इसमें निर्वाचनों के अधीक्षण, निदेशन, नियंत्रण और निर्वाचन आयोग में निहित होगी। तो हम देखते हैं कि जो चुनाव होता है उसका अधीक्षण से संबंधित अधिकार किसके पास होता है? चुनाव आयोग के पास। इसके बाद फिर आदेश देना, इसके बाद फिर नियंत्रण करना, ये सारी शक्तियां किसके पास होती है? निर्वाचन आयोग के पास होती है। और इसे अनुच्छेद तीन सौ चौबीस के तहत ही हमारे राष्ट्रपति के द्वारा मुख्य निर्वाचन आयुक्त तथा अन्य चुनाव आयुक्तों की नियुक्ति राष्ट्रपति के द्वारा की जाती है। ठीक है, और अनुच्छेद तीन सौ चौबीस में ही हमारे निर्वाचन आयोग का प्रावधान भी किया जाता है, ये आपको ध्यान रखना है। इसके बाद फिर अगला अनुच्छेद है तीन सौ पच्चीस। तो अनुच्छेद तीन सौ पच्चीस में लिखा है कि धर्म, मूल वंश, जाति, लिंग के आधार पर किसी व्यक्ति का निर्वाचक नामावली में सम्मिलित किए जाने के लिए अपात्र न होना और उसके द्वारा इसी आधार पर किसी विशेष निर्वाचक नामावली में सम्मिलित किए जाने का दावा न करना। ठीक है, ये किसमें लिखा है? ये अनुच्छेद तीन सौ पच्चीस में लिखा हुआ है फ्रेंड, जो आपको ध्यान रखना है। तो एग्जाम में आपसे पूछ सकता है तीन नंबर में कि अनुच्छेद तीन सौ चौबीस में किसका वर्णन है या अनुच्छेद तीन सौ चौबीस में क्या लिखा है, यह भी आपसे तीन नंबर में पूछा जा सकता है। ठीक है, इसके बाद फिर अगला है तीन सौ छब्बीस। तो अनुच्छेद तीन सौ छब्बीस में लिखा है कि लोकसभा और राज्यों की विधानसभाओं के लिए निर्वाचनों का वयस्क मताधिकार के आधार पर होना। अब इसका अर्थ क्या है? तो इसका अर्थ यह होता है कि लोकसभा और राज्यसभा की जो राज्यों की विधानसभाएं होती है, तो लोकसभा और राज्यों की विधानसभाओं में जो चुनाव होता है तो उसमें वयस्क मताधिकार के आधार पर वोट दी जाती है। मतलब जो व्यक्ति अठारह वर्ष की उम्र पूरी कर चुका है, एक व्यक्ति एक वोट देने का अधिकार रखता है, यह अनुच्छेद तीन सौ चौबीस में प्रावधान किया गया है। ठीक है, इसके बाद फिर अनुच्छेद 327 इसमें लिखा है कि विधानमंडलों के लिए निर्वाचनों के संबंध में प्रावधान करने की संसद की शक्ति। तो अनुच्छेद 327 में लिखा हुआ है, 327 में लिखा है कि जो विधानमंडल होते हैं तो विधानमंडलों के लिए निर्वाचन के संबंध में, चुनाव के संबंध में प्रावधान कर सकती है हमारी संसद। ठीक है, तो संसद को यह अधिकार दिया गया है अनुच्छेद 327 के तहत। इसके बाद फिर अगला अनुच्छेद आता है अनुच्छेद 328। इसमें लिखा है कि किसी राज्य के विधानमंडल के लिए निर्वाचनों के संबंध में उपबंध करने की उस विधानमंडल की शक्ति। आ रहा समझ में, ये आपको ध्यान रखना है। इसके बाद फिर अगला आता है अनुच्छेद 329। तो 329 में लिखा है कि निर्वाचन संबंधी मामलों में न्यायालयों के हस्तक्षेप पर रोक। मतलब कि जो चुनाव होंगे तो चुनाव से संबंधित अधिकार हमारे चुनाव आयोग को दिए गए हैं, तो इन चुनावों से संबंधित मामलों में हमारे न्यायालय हस्तक्षेप नहीं करेंगे। ठीक है, इसके बाद फिर अगला है अनुच्छेद 329 का खंड क, यह निरसित कर दिया गया है, मतलब यहाँ से इसको कैंसिल कर दिया गया है। ठीक है फ्रेंड, ये आपको ध्यान रखना है। इसके बाद फिर अब देखिए फ्रेंड, इसमें सार्वभौमिक वयस्क मताधिकार। ठीक है, अब जो सार्वभौमिक वयस्क मताधिकार होता है तो इसका अर्थ क्या होता है, तो हमारे भारतीय संविधान के अनुच्छेद 326 में, तो अनुच्छेद 326 में लिखा है कि भारत के प्रत्येक वयस्क नागरिक को चुनाव में मत देने का अधिकार प्रदान किया गया है। तो वयस्क किसे कहा जाता है, तो जो व्यक्ति हमारे भारत में 18 वर्ष की उम्र पूरी कर चुका हो, एक व्यक्ति एक वोट देने का अधिकार रखता है, जिसे हम सार्वभौमिक वयस्क मताधिकार के नाम से जानते हैं। ठीक है, लेकिन इसके लिए शर्त यह है कि वह नागरिक किसी आपराधिक मामले में दोषी ना पाया गया हो और मानसिक रूप से विक्षिप्त न हो या मानसिक रूप से अस्वस्थ न हो। ठीक है, तो ऐसे व्यक्ति को यह वयस्क मताधिकार प्रदान किया गया है। इसके बाद फिर इस सार्वभौमिक वयस्क मताधिकार की मांग हमारे भारत में कब की जाती है, तो आपको ध्यान रखना है कि वर्ष 1928 में डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने साइमन कमीशन के समक्ष सार्वभौमिक वयस्क मताधिकार को लागू करने की मांग की थी, लेकिन साइमन कमीशन ने इनकी मांग को स्वीकार नहीं किया था। इसके बाद फिर साइमन कमीशन में सभी सदस्य अंग्रेज थे, उसमें किसी भी भारतीय को शामिल नहीं किया गया था, इसीलिए तो साइमन कमीशन का हमारे भारत में विरोध किया गया था। ठीक है फ्रेंड, इसके बाद फिर अगला पॉइंट आपको ध्यान रखना है कि वर्ष 1931 के कराची अधिवेशन में कांग्रेस ने राजनीतिक समानता की मांग की थी। ठीक है, तो ये सार्वभौमिक वयस्क मताधिकार संबंधित कुछ महत्वपूर्ण पॉइंट थे जो आपको याद रखना है, एग्जाम में आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है। ठीक है, इसके बाद फिर अगला देखिए इसमें कि जो हमारा भारत का निर्वाचन आयोग होता है, तो भारत के निर्वाचन आयोग की संरचना किस प्रकार की है। ठीक है, तो जो भारत का निर्वाचन आयोग होता है तो इसका हमारे भारतीय संविधान के अनुच्छेद 324 में चुनाव आयोग के संबंध में प्रावधान किया गया है। ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है। अब जो भारत का निर्वाचन आयोग होता है या भारत का चुनाव आयोग होता है तो इसमें कौन-कौन होते हैं ये अब हम आपको बता रहे हैं। तो देखिए इसमें इस निर्वाचन आयोग में एक होता है इसमें मुख्य निर्वाचन आयुक्त, ठीक है, इसी को हम मुख्य चुनाव आयुक्त के नाम से भी जानते हैं। तो जो मुख्य चुनाव आयुक्त होता है या मुख्य निर्वाचन आयुक्त होते हैं ये हमारे भारत में एक होते हैं। ठीक है, जो भारत का निर्वाचन आयोग है उसमें एक मुख्य चुनाव आयुक्त होते हैं तथा इसमें दो अन्य चुनाव आयुक्त होते हैं, ये आपको ध्यान रखना है फ्रेंड। अब जो मुख्य चुनाव आयुक्त होते हैं और अन्य चुनाव आयुक्त होते हैं, इन तीनों ही आयुक्तों की नियुक्ति किसके द्वारा की जाती है, तो आपको ध्यान रखना है, इनकी नियुक्ति हमारे भारत के राष्ट्रपति के द्वारा की जाती है। ठीक है, तो भारतीय संविधान के अनुच्छेद 324 के तहत राष्ट्रपति के द्वारा मुख्य निर्वाचन आयुक्त और दो अन्य निर्वाचन आयुक्तों की नियुक्ति हमारे राष्ट्रपति के द्वारा की जाती है और यह प्रावधान भी हमारे भारतीय संविधान के अनुच्छेद 324 में किया गया है। ठीक है, ये आपको ध्यान रखना फ्रेंड, एग्जाम में आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है। तीन नंबर में यहाँ से आपसे क्वेश्चन पूछा गया है और भविष्य में भी आपसे पूछा जा सकता है। ठीक है, अब इसके बाद देखिए इसमें अगला पॉइंट आपको ध्यान रखना है कि जब कोई अन्य निर्वाचन आयुक्त इस प्रकार नियुक्त किया जाता है तब मुख्य निर्वाचन आयुक्त निर्वाचन आयोग के अध्यक्ष के रूप में कार्य करेगा। इसका अर्थ क्या हुआ, तो इसका अर्थ यह है कि जब हमारे भारत के निर्वाचन आयोग के किसी भी एक मुख्य आयुक्त को राष्ट्रपति के द्वारा नियुक्त किया जाता है तो हमारे राष्ट्रपति के द्वारा जब इसको नियुक्त कर लिया जाएगा तो यह अध्यक्ष के रूप में कार्य करेगा। ठीक है, इसके बाद फिर राष्ट्रपति निर्वाचन आयोग की सलाह पर प्रादेशिक आयुक्तों की नियुक्ति कर सकते हैं जिसे वह निर्वाचन आयोग की सहायता के लिए आवश्यक समझे। ठीक है, तो हमारे भारत में भी हमारे जो भारत का निर्वाचन आयोग होता है उसको यह लगता है कि हमें कुछ और आयुक्तों को नियुक्त करना है और अगर हमारे भारत के निर्वाचन आयोग के मुख्य चुनाव आयुक्त ऐसी सलाह यदि राष्ट्रपति को देते हैं तो हमारे राष्ट्रपति इन्हें नियुक्त कर सकते हैं। ठीक है, इसके बाद फिर निर्वाचन आयुक्तों व प्रादेशिक आयुक्तों की सेवा की शर्तें व इनकी पदावधि यह हमारे राष्ट्रपति के द्वारा निर्धारित की जाएगी। आ रहा समझ में? ये आपको ध्यान रखना है। ये सब इसके संरचनाओं के बारे में आपको हम बता रहे हैं। इसके बाद फिर अगला पॉइंट आता है कि हमारे भारत में 1950 से 15 अक्टूबर उन्नीस सौ नवासी तक निर्वाचन आयोग एक सदस्य निकाय था। आ रहा समझ में फ्रेंड? ये आपको ध्यान रखना है। तो जैसे हमारे भारत में हमने आपको बताया था कि जो निर्वाचन आयोग होता है तो इसकी स्थापना हमारे भारत में 25 जनवरी 1950 को की गई थी और उसका मुख्यालय कहाँ पर है? नई दिल्ली में है। ठीक है, तो 1950 से 15 अक्टूबर उन्नीस सौ नवासी तक यह निर्वाचन आयोग एक सदस्यीय निकाय था, मतलब इसमें सिर्फ मुख्य चुनाव आयुक्त ही थे और मुख्य चुनाव आयुक्त ही इसमें कार्य करते थे। ठीक है, इसके बाद फिर क्या हुआ कि एक संविधान संशोधन किया जाता है, तो इकसठवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ नवासी के द्वारा मतदान देने की आयु घटाकर 21 वर्ष से 18 वर्ष कर दी गई थी, जिसके कारण हमारे भारत में मतदाताओं की संख्या में वृद्धि हुई। तो जब मतदाताओं की संख्या में वृद्धि होने लगी तो फिर यहाँ पर जो भारत के निर्वाचन आयोग के मुख्य चुनाव आयुक्त थे इन पर कार्यभार बढ़ने लगा। तो इनके कार्यभार को कम करने के लिए 16 अक्टूबर उन्नीस सौ नवासी को राष्ट्रपति ने दो अन्य निर्वाचन आयुक्तों को भी नियुक्त कर लिया था। ठीक है, तो फिर यह आयोग कितने सदस्य हो गया? तो यह आयोग फिर बहुसदस्यीय आयोग हो जाता है, अर्थात इसमें तीन निर्वाचन आयुक्त हो चुके थे। ठीक, इसके बाद फिर हम देखते हैं कुछ समय तक इन्होंने कार्य किया तीन चुनाव आयुक्तों ने। इसके बाद फिर 1990 में दो निर्वाचन आयुक्तों के पद को फिर समाप्त कर दिया गया। ठीक है, तो फिर यहाँ पर स्थिति पहले की तरह हो गई, मतलब यहाँ पर फिर अकेले मुख्य निर्वाचन आयुक्त बचे। फिर इसके बाद में अक्टूबर उन्नीस सौ तिरानवे में, ठीक है, तो अक्टूबर 1993 में फिर से दो अन्य निर्वाचन आयुक्तों को फिर से नियुक्त किया गया। और फिर इस उन्नीस सौ तिरानवे में या इस वर्ष फिर से हमारा चुनाव आयोग कितने सदस्य हो जाता है, तो फिर हमारा चुनाव आयोग यहाँ पर तीन सदस्यीय चुनाव आयोग हो जाता है। तो उन्नीस सौ तिरानवे, नाइनटीन नाइन्टी थ्री से लेकर अब तक हमारे भारत में चुनाव आयोग तीन सदस्यीय या तीन आयुक्तों के रूप में कार्य कर रहा है, अर्थात इसमें एक मुख्य चुनाव आयुक्त होता है और दो इसमें अन्य चुनाव आयुक्त होते हैं। तो यह तीन सदस्यीय आयोग के रूप में अभी कार्य कर रहा है, ये आपको ध्यान रखना फ्रेंड। इसके बाद में इस आयोग में या जो भारत का निर्वाचन आयोग है इसमें प्रथम मुख्य निर्वाचन आयुक्त तो कौन थे, तो इसमें प्रथम निर्वाचन आयुक्त हमारे भारत के सुकुमार सेन, इन्हें नियुक्त किया गया था। ये मुख्य निर्वाचन आयुक्त थे हमारे भारत के प्रथम। और वर्तमान में कौन है, तो वर्तमान में मुख्य निर्वाचन आयुक्त सुनील चंद्रा हैं, जो 13 अप्रैल 2021 से कार्यरत हैं। ठीक है, ये आपको ध्यान रखना फ्रेंड। एग्जाम में आपसे क्वेश्चन पूछ सकता है कि प्रथम और वर्तमान मुख्य निर्वाचन आयुक्त के बारे में बताइए। ठीक है, तो ये आपको लिखना होगा। ठीक है, अब इसके बाद देखिए इसमें आगे, तो मुख्य निर्वाचन आयुक्त व दो अन्य निर्वाचन आयुक्तों के पास समान शक्तियां होती हैं। ठीक है, लेकिन अंतर ये है कि जब ये इनकी बैठकें होती हैं तो इसमें जो मुख्य निर्वाचन आयुक्त होते हैं ये अध्यक्षता करते हैं। ठीक है, इसके बाद फिर इनके जो वेतन भत्ते होते हैं, ठीक है, अब इनके वेतन के बारे में देखिए, तो इनके वेतन भत्ते दूसरे अन्य लाभ भी इनके सब समान होते हैं। तो ये किसके समान होते हैं? तो ये सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश के समान इनके वेतन भत्ते होते हैं। मतलब इनकी सैलरी, इनका वेतन अगर देखा जाए तो दो लाख पचास हजार होता है प्रति माह, ठीक है। और ऐसे स्थिति में जब मुख्य निर्वाचन आयुक्त व दो अन्य निर्वाचन आयुक्त के बीच विचार में मतभेद होता है तो आयोग बहुमत के आधार पर अपना निर्णय करता है। ठीक है फ्रेंड, ये आपको ध्यान रखना है। अब इसके बाद में जो निर्वाचन आयोग के मुख्य आयुक्त तथा अन्य आयुक्त होते हैं, इनका कार्यकाल कितना होता है, तो इनका कार्यकाल आपको याद रखना है। तो इनका कार्यकाल छः वर्ष या पैंसठ वर्ष, इनमें से जो भी पहले हो तब तक ये अपने पद पर कार्य कर सकते हैं। ठीक है, इसका अर्थ क्या हुआ? इसका अर्थ ये हुआ कि जैसे मान लीजिए कि सुनील चंद्रा कितने साल के हैं, अभी हमने एक उदाहरण के लिए मान लिया कि सुनील चंद्रा मान लीजिए कि चौंसठ वर्ष के हैं, तो ये एक साल कार्य करेंगे, मतलब जैसे ही पैंसठ वर्ष के होंगे तो इनको अपने पद से हटना पड़ेगा। ठीक है, ये रिटायर हो जाएंगे। या फिर मान लीजिए कि सुनील चंद्रा उदाहरण के लिए पचपन साल के हैं, तो ये कब तक कार्य करेंगे? ये छः वर्ष तक कार्य करेंगे, मतलब इकसठ साल की उम्र तक कार्य करेंगे। ठीक है, तो जो भी पहले हो जाए, या तो छः वर्ष पहले हो जाए या पैंसठ वर्ष पहले हो जाए, इनमें से जो भी पहले हो जाएगा ये अपने पद पर कार्य कर सकते हैं। ठीक है फ्रेंड, ये आपको ध्यान रखना है। और इनको इनके कार्यकाल के समाप्ति से पहले भी इन्हें पद से हटाया जा सकता है। ठीक है, लेकिन इनको हटाने का आधार क्या होगा तो ये हम आपको आगे बता रहे हैं। ठीक है, अब आगे देखिए इनकी स्वतंत्रता। तो इनकी स्वतंत्रता के बारे में हमारे भारतीय संविधान के अनुच्छेद 324 आर्टिकल 324 में चुनाव आयोग के स्वतंत्र और निष्पक्ष कार्य करने के संबंध में प्रावधान किए गए हैं। तो ये कौन-कौन से प्रावधान हैं ये देखिए इसमें। तो पहला प्रावधान यह है कि मुख्य निर्वाचन आयुक्त की सेवा की शर्तों में उसकी नियुक्ति के पश्चात उसके लिए गैर लाभकारी परिवर्तन नहीं किया जा सकता। मतलब कि जब तक या हमारे जो मुख्य चुनाव आयुक्त होते हैं इनको जब नियुक्त किया जाएगा तो इनकी सेवा शर्तों में कोई भी अलाभकारी परिवर्तन नहीं किया जाएगा जब इनकी नियुक्ति हो जाएगी उसके पश्चात। ठीक है, ये इनकी स्वतंत्रता है। इसके बाद फिर अगला है कि अन्य निर्वाचन आयुक्त या प्रादेशिक आयुक्त को मुख्य निर्वाचन आयुक्त की सिफारिश पर ही हटाया जा सकता है, अन्यथा नहीं। ठीक है, ये आपको ध्यान रखना फ्रेंड। एग्जाम में आपसे क्वेश्चन पूछा जा चुका है कि जो अन्य चुनाव आयुक्त होते हैं या अन्य निर्वाचन आयुक्त होते हैं तथा प्रादेशिक आयुक्त होते हैं, इनको हमारे राष्ट्रपति किस आधार पर हटाते हैं? तो इसमें जो मुख्य निर्वाचन आयुक्त होते हैं इनकी सलाह से हमारे राष्ट्रपति इन्हें हटा सकते हैं। ठीक है, फिर मुख्य निर्वाचन आयुक्त को कैसे हटाएंगे? तो मुख्य निर्वाचन आयुक्त को उसी प्रकार से हटाया जाता है जिस प्रकार से सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीशों को हटाया जाता है।
ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है फ्रेंड। तो ये हम आपको आगे बता रहे हैं। अब इसके बाद देखिए इनकी स्वतंत्रताओं के बारे में और, तो अगला पॉइंट देखिए इसमें कि मुख्य निर्वाचन आयुक्त को अपने निर्धारित पदावधि में काम करने की सुरक्षा है। ठीक है, मतलब जो हमारा मुख्य निर्वाचन आयुक्त होता है तो ये स्वतंत्र होकर कार्य करेंगे, ये किसी के दबाव में आकर कार्य नहीं करेंगे। इसके बाद फिर जो मुख्य निर्वाचन आयुक्त होते हैं तो मुख्य निर्वाचन आयुक्त को उसके पद से उसी रीति से या उन्हीं आधारों पर हटाया जा सकता है जिस रीति से और आधारों पर उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीश को हटाया जाता है। ठीक है, तो जिस प्रकार से उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीश को हटाया जाता है उसी आधार पर इन्हें हटाया जाएगा। उनको हटाने की प्रक्रिया भी वही है जो उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीशों के लिए होती है। ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है। तो हटाने का आधार क्या होगा? तो हटाने का आधार होगा दुर्व्यवहार या असक्षमता। आ रहा समझ में? तो गलत व्यवहार में पाए जाएं या कार्य करने में सक्षम न हो तो ऐसी स्थिति में संसद के दोनों सदनों में इनके द्वारा प्रस्ताव पेश किया जाता है। ठीक है, तो किसी भी सदन में इनके लिए प्रस्ताव पेश किया जा सकता है। और जब दोनों सदन इसे विशेष बहुमत से, तो विशेष बहुमत का अर्थ क्या हो जाएगा? तो विशेष बहुमत का अर्थ हो जाता है कि दो तिहाई बहुमत से जब दोनों सदन में यह प्रस्ताव पास हो जाता है तो ये अपने पद से इस्तीफा देते हैं या हमारे राष्ट्रपति इन्हें पद से हटा देते हैं। आ रहा समझ में? मतलब ये हुआ कि भारत के निर्वाचन आयोग के जो मुख्य चुनाव आयुक्त होते हैं ये राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत पद धारण नहीं करते, हालांकि हमारे राष्ट्रपति इन्हें नियुक्त करते हैं। ठीक है, तो राष्ट्रपति इन्हें नियुक्त करते जरूर हैं पर राष्ट्रपति इन्हें अपनी इच्छा से हटा नहीं सकते। ठीक है फ्रेंड, तो इनको हटाने की प्रक्रिया क्या है तो ये हमने आपको अभी बताया है, ये आपको ध्यान रखना है। अब इसके बाद देखिए इसमें निर्वाचन आयोग की सीमाएं। तो हमारा जो भारत का निर्वाचन आयोग होता है इसकी सीमाएं कौन-कौन सी है? तो देखिए इसमें पहला पॉइंट है इसके लिए कि संविधान में इस बात का उल्लेख नहीं किया गया है कि निर्वाचन आयोग के सदस्यों की पदावधि कितनी है, ऐसा इसमें कोई संविधान में प्रावधान नहीं है। इसके बाद फिर दूसरा पॉइंट होता है इसमें कि संविधान में निर्वाचन आयोग के सदस्यों की अर्हता, मतलब इनकी योग्यता, जैसे विधिक, शैक्षणिक या प्रशासनिक या न्यायिक, ऐसे कोई योग्यता या ऐसे कोई अर्हता इनके बारे में संविधान में लिखित नहीं है। इसके बाद फिर अगला पॉइंट आता है कि संविधान में सेवानिवृत्ति के बाद निर्वाचन आयुक्तों को सरकार द्वारा अन्य दूसरी नियुक्तियों पर रोक नहीं लगाई गई है। आ रहा समझ में? मतलब ये होता है कि जब ये सेवानिवृत्त हो जाते हैं तो इसके बाद निर्वाचन आयुक्तों को सरकार द्वारा अन्य दूसरी नियुक्तियों पर रोक लगाई नहीं गई है। मतलब कि जब ये रिटायर हो जाएंगे तो इसके बाद भी सरकारी पद पर कार्य कर सकते हैं, इस पर ऐसी कोई रोक नहीं लगाई गई है। ठीक है, इसके बाद फिर अगला पॉइंट देखिए इसमें फ्रेंड, तो अगला होता है इनकी शक्तियां और कार्य। तो जो भारत के निर्वाचन आयोग होते हैं इनको कुछ शक्तियां प्रदान की गई है और इनके कुछ कार्य होते हैं। तो हमारा जो भारत का निर्वाचन आयोग है यह संसद, राज्य के विधानमंडल, राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति के पदों के निर्वाचन के संदर्भ में चुनाव आयोग की कुछ शक्तियां होती हैं और इनके कुछ कार्य होते हैं। तो इनकी शक्तियां व कार्यों को तीन श्रेणियों में बांटा जाता है। तो तीन श्रेणी कौन कौन सी हो जाती है? तो पहली श्रेणी होती है प्रशासनिक, दूसरी होती है सलाहकारी और तीसरी होती है अर्धन्यायिक। ये तीन प्रकार की शक्तियां तथा कार्य होते हैं जो आपको ध्यान रखना है। यदि तीन नंबर में आपसे क्वेश्चन पूछा जाता है तो तीन नंबर में ये तीन उसकी शक्तियां आपको बताना है या कार्य बताना है तीन नंबर में, ठीक है। अब इसके बाद फिर देखिए फ्रेंड इसमें आगे पहले इसकी शक्तियां। तो जो भारत का निर्वाचन आयोग होता है तो भारत के निर्वाचन आयोग की कुछ शक्तियां हैं। तो इसमें देखिए पहली शक्ति, तो पहला पॉइंट इसमें आता है कि निर्वाचन आयोग एक संवैधानिक निकाय है। मतलब कि हमारे भारत के निर्वाचन आयोग का प्रावधान भारतीय संविधान में किया गया है। तो कोई सी भी संस्था हो या कोई सा भी पद हो जिसका संविधान में प्रावधान है तो वह संवैधानिक पद या संवैधानिक संस्था या संवैधानिक निकाय कहलाता है, ठीक है। ये आपको याद रखना है फ्रेंड। इसके बाद फिर इसी न्यायालय मतलब हमारे निर्वाचन आयोग को, जो भारत का निर्वाचन आयोग होता है, इसे सिविल न्यायालय की शक्तियां प्राप्त है। आ रहा समझ में? ये आपको ध्यान रखना है। इसके बाद फिर अगला पॉइंट इसमें आता है कि आयोग भारतीय भूभाग में किसी भी व्यक्ति को समन जारी कर सकता है। तो यहाँ पर समन का अर्थ क्या हुआ? तो यहाँ पर समन का अर्थ होता है बुलावा। तो बुलावा पत्र भी हमारा न्यायालय, हमारा जो निर्वाचन आयोग होता है यह बुलावा पत्र भी जारी कर सकता है या भेज सकता है, ठीक है। इसके बाद साथ ही सरकार के किसी भी विभाग से संबंधित आवश्यक फाइलों को देख सकता है। इतना अधिकार हमारे भारत के निर्वाचन आयोग के पास होता है। इसके बाद फिर अगला पॉइंट इसमें आता है कि आयोग के पास न्यायिक शक्तियां भी हैं। वह निर्वाचन से संबंधित विवादों का निपटारा करता है तथा उम्मीदवारों तथा दलों पर कार्रवाई करने हेतु हमारे राज्यपाल या हमारे राष्ट्रपति को भी सिफारिश करते हैं। ये अधिकार हमारे भारत के निर्वाचन आयोग के पास होते हैं, ठीक है फ्रेंड। तो आपने देखा होगा कि जब हमारे भारत में चुनाव होते हैं तो चुनाव आयोग उस समय बहुत शक्तिशाली होता है, बहुत पावरफुल होता है, ठीक है। जब आचार संहिता लागू हो जाती है तो उस समय सिर्फ निर्वाचन आयोग की ही चलती है भारत में, आपने देखा होगा, ठीक है। इसके बाद फिर आगे देखिए इसमें निर्वाचन आयोग के कार्य। तो निर्वाचन आयोग के कार्य कौन कौन से हैं ये अब यहाँ पर देखिए। अब आप तो पहला कार्य देखिए इसमें निर्वाचन आयोग का कि संसद सदस्यों को निरर्हता से संबंधित मामलों पर राष्ट्रपति को सलाह देना। इसका अर्थ क्या हुआ? इसका अर्थ यह होता है, निरर्हता का एक अर्थ याद रखना फ्रेंड, निरर्हता का अर्थ होता है अयोग्यता, ठीक है। तो जो संसद सदस्य होते हैं इनकी अयोग्यता से संबंधित मामलों पर हमारे राष्ट्रपति को भारत का निर्वाचन आयोग सुझाव देता है या सलाह देता है। इसके बाद फिर दूसरा पॉइंट आपको ध्यान रखना है कि विधान परिषद के सदस्यों की अयोग्यता मतलब निर्हरता से संबंधित मामलों पर राज्यपाल को परामर्श देता है। आ रहा समझ में? इसके बाद फिर तीसरा पॉइंट इसमें आता है कि मतदान केंद्र को लूटना व अन्य हिंसात्मक कार्रवाई को बढ़ावा देना, ऐसी अनियमितताएं जब होती है तो इस आधार पर वहां पर निर्वाचन को या चुनाव को रद्द करने की घोषणा भी हमारा निर्वाचन आयोग कर सकता है। आ रहा समझ में? जहां पर चुनाव हो रहे हैं और मान लीजिए कि वहां पर मतदान केंद्र को लूटा गया है या हिंसात्मक कार्रवाई हो गई है या हिंसात्मक कार्रवाई को बढ़ावा दिया गया है, तो इस प्रकार की जो अनियमितताएं होती हैं तो इन आधारों पर हमारा भारत का निर्वाचन आयोग वहां के चुनाव को रद्द कर सकता है, ठीक है। इसके बाद फिर अगला पॉइंट इसमें आता है कि निर्वाचन कराने के लिए कर्मचारियों की आवश्यकता के बारे में राष्ट्रपति तथा राज्यपाल से आग्रह करता है। आपने देखा होगा कि जब हमारे भारत में लोकसभा के चुनाव होते हैं, विधानसभा के चुनाव होते हैं, तो इन चुनाव आयोगों को संपूर्ण कराने के लिए कुछ फोर्सेस की आवश्यकता होती है। आ रहा समझ में? तो फोर्सेस में देखा होगा जैसे आपने पैरामिलिट्री फोर्स की आवश्यकता होती है, ये पुलिस फोर्स की आवश्यकता होती है। तो ये पुलिस फोर्स या जो पैरामिलिट्री फोर्स होती है ये हमारी सरकार से ही सिफारिश करता है, हमारी सरकार से आग्रह करता है हमारा भारत का निर्वाचन आयोग, अर्थात हमारे राष्ट्रपति और राज्यपाल, इनसे आग्रह किया जाता है और फिर इनकी अनुमति के अनुसार इन फोर्सेस को चुनाव संपन्न कराने के लिए विभिन्न क्षेत्रों में भेजा जाता है। ठीक है फ्रेंड, ये आपको ध्यान रखना है। अब इसके बाद फिर अगला आता है कि राजनीतिक दलों को मान्यता प्रदान करना, ठीक है, और उन्हें चुनाव चिन्ह के मामले में हुए विवाद के समाधान के लिए न्यायालय की तरह काम करना, ठीक है। तो कई बार क्या होता है कि हमारे भारत में जो निर्वाचन आयोग होता है यह पार्टियों को, मतलब जो दल होते हैं उनको मान्यता प्रदान करता है और चुनाव चिन्ह आवंटित करता है। और जब चुनाव चिन्ह को लेकर कोई विवाद होता है तो हमारे भारत का निर्वाचन आयोग न्यायालय की तरह कार्य करता है, ठीक है। और फिर इस चुनाव चिन्ह के मामले में या इस प्रकार के किसी विवाद में हमारा भारत का निर्वाचन आयोग जो डिसीजन देता है, जो निर्णय देता है, वह सर्वमान्य होता है, ठीक है। इसके बाद फिर अगला पॉइंट आता है कि निर्वाचन व्यवस्था से संबंधित विवाद की जांच के लिए अधिकारी को नियुक्त करना। आ रहा समझ में? जो निर्वाचन व्यवस्था होती है और उससे संबंधित अगर कोई विवाद है तो उसकी जांच के लिए अधिकारियों की भी नियुक्ति यह निर्वाचन आयोग ही करता है। ठीक है, इसके बाद फिर अगला पॉइंट याद रखना है आपको कि निर्वाचन के समय दलों एवं उम्मीदवारों के लिए आचार संहिता को लागू करना। ठीक है, तो जो पार्टियां होती हैं या जो उम्मीदवार होते हैं इनके लिए आचार संहिता लागू करता है कौन? हमारे भारत का निर्वाचन आयोग। तो कौन-कौन से आचार संहिता होती है ये हम आपको आगे पढ़ाएंगे। ठीक है, इसके बाद फिर अगला आता है कि निर्वाचन के समय राजनीतिक दलों की नीतियों के प्रचार के लिए रेडियो, टीवी, ठीक है, इन पर कार्यक्रम की सूची तथा उनका समय निर्धारित करता है। यह भी हमारा निर्वाचन आयोग का ही कार्य होता है। ठीक है, तो इसमें अपन देखते हैं कि जितने भी राजनीतिक दल होते हैं इनकी नीतियों के प्रचार के लिए रेडियो पर और टीवी पर इनके कार्यक्रम का प्रसारण का समय किसका कितना होगा यह हमारे भारत का निर्वाचन आयोग ही निर्धारित करता है। तो आपने देखा होगा कि जब हमारे भारत में चुनाव होते हैं तो चुनाव आयोग इनको समय देता है कि आपका टीवी पर, रेडियो पर एक मिनट का होगा, दो मिनट का प्रोग्राम होगा। ये सब हमारे चुनाव आयोग की सिफारिश पर ही या हमारे चुनाव आयोग के द्वारा ही जो समय निर्धारित किया जाता है उसी समय के अनुसार इनका प्रोग्राम टीवी पर, रेडियो पर प्रसारित किया जाता है। ठीक है, इसके बाद फिर अगला देखिए पॉइंट इसमें, तो अगला पॉइंट है कि समस्त भारत में स्वतंत्र और निष्पक्ष चुनाव कराने के लिए चुनावी तंत्र का पर्यवेक्षण करता है हमारा भारत का निर्वाचन आयोग। ठीक है, तो हमारे भारत का निर्वाचन आयोग जब चुनाव कराता है तो स्वतंत्र तरीके से चुनाव करवाता है, किसी पार्टी या अन्य किसी सरकार के दबाव में आकर कोई कार्य हमारा चुनाव आयोग नहीं करता। यह एक स्वतंत्र निकाय है, ठीक है, और यह एक संवैधानिक निकाय है। यह स्वतंत्र होकर कार्य करते हैं, किसी के दबाव में आकर कभी कोई कार्य ये नहीं करते। इसके बाद फिर अगला आता है कि राष्ट्रपति को सलाह देना। ठीक है, तो चुनाव आयोग समय समय पर हमारे राष्ट्रपति को भी सलाह देते हैं। ठीक है, तो राष्ट्रपति शासन वाले राज्य में एक वर्ष समाप्त होने के पश्चात निर्वाचन कराया जाए या नहीं कराया जाए, मतलब जहां पर राष्ट्रपति शासन होता है और राष्ट्रपति शासन जब समाप्त हो जाता है तो उसके बाद वहां पर चुनाव करवाना है या नहीं करवाना है, इस प्रकार की सलाह हमारे राष्ट्रपति को चुनाव आयोग देता है। इसके बाद फिर अगला कार्य होता है कि निर्वाचन के मद्देनज़र राजनीतिक दलों को पंजीकृत करना, ठीक है, और <clears throat> तथा निर्वाचन के प्रदर्शनों के आधार पर उन्हें राष्ट्रीय और राज्य स्तरीय दल का दर्जा देना। मतलब जितनी भी पार्टियां होती हैं इन पार्टी को, इन दलों को राष्ट्रीय स्तर और राज्य स्तर के दल का दर्जा भी हमारे भारत का निर्वाचन आयोग ही प्रदान करता है। कौन सी पार्टी राष्ट्रीय स्तर की होगी और कौन सी पार्टी राज्य स्तर की होगी, यह भी निर्धारित हमारे भारत के निर्वाचन आयोग के द्वारा ही किया जाता है। ठीक है, तो ये पार्टियां कैसे निर्धारित होती है कि कौन सी पार्टी राष्ट्रीय स्तर की होगी और कौन सी पार्टी राज्य स्तर की होगी। ठीक है, तो राष्ट्रीय स्तर और राज्य स्तर ये इनके प्रदर्शन के आधार पर ही डिसाइड किया जाता है। ठीक है फ्रेंड, ये आपको ध्यान रखना है। तो हम देखते हैं कि इस प्रकार से यहाँ पर चुनाव आयोग के कुछ मुख्य कार्य हैं और इसके अलावा भी और मुख्य कुछ कार्य हैं जो आपको ध्यान रखना है। और भी कार्यों में देखिए तो संसद के परिसीमन आयोग अधिनियम के आधार पर समस्त भारत के निर्वाचन क्षेत्रों के भूभाग का निर्धारण करना। आ रहा समझ में? तो हमारे भारत में संसद के द्वारा एक परिसीमन आयोग अधिनियम बनाया गया है, इसके आधार पर समस्त भारत के निर्वाचन क्षेत्रों के भूभाग का निर्धारण करता है हमारे भारत का निर्वाचन आयोग। ठीक है, कि कहाँ पर कितनी सीट होना चाहिए यह भी हमारे भारत का निर्वाचन आयोग ही डिसाइड करता है। इसके बाद फिर अगला आता है इसमें कि समय समय पर निर्वाचक नामावली तैयार करता है। ठीक है, और सभी योग्य मतदाताओं को पंजीकृत भी करता है। तो आपने देखा होगा कि जब आप वोट डालने जाते हैं तो आपको वोटर लिस्ट दी जाती है। ठीक है, तो जो निर्वाचक नामावली दी जाती है उसमें आपका नाम होता है। ठीक है, और आप फिर उसके माध्यम से वोट देते हैं। ठीक है, इसके बाद फिर जो योग्य उम्मीदवार होते हैं, सॉरी, जो सभी योग्य मतदाता होते हैं उनका पंजीकरण करना या उनको पंजीकृत करने का अधिकार भी हमारे भारत के निर्वाचन आयोग को ही दिया गया है। इसके बाद फिर अगला आता है कि निर्वाचन की तिथि और उसकी समय सारणी घोषित करना। मतलब जो चुनाव होगा तो किस तारीख को चुनाव होगा, कितने बजे से कितने बजे तक चुनाव होगा, यह भी डिसाइड कौन करता है, हमारे भारत का निर्वाचन आयोग ही करता है। एवं जो नामांकन पत्र होते हैं तो नामांकन पत्रों का भी परीक्षण करना हमारे निर्वाचन आयोग का कार्य होता है। इसके बाद फिर अगला पॉइंट आता है इसमें कि राजनीतिक दलों को मान्यता प्रदान करना एवं उन्हें निर्वाचन चिन्ह आवंटित करना। तो जितने भी राजनीतिक दल होते हैं, राजनीतिक पार्टी होती है, इन राजनीतिक दलों को मान्यता प्रदान करता है यह आयोग, और किस पार्टी को कौन सा चुनाव चिन्ह दिया जाएगा यह भी हमारे भारत के निर्वाचन आयोग के द्वारा ही डिसाइड किया जाता है। ठीक है फ्रेंड, ये आपको इसमें ध्यान रखना है। तो इस प्रकार से हम देखते हैं कि यहाँ पर हमारे भारत के निर्वाचन आयोग के कार्य, उसकी कुछ शक्तियाँ, संवैधानिक प्रावधान यहाँ पर समाप्त हो जाते हैं। लेकिन ध्यान रखिएगा कि अभी निर्वाचन आयोग का टॉपिक पूरा खत्म नहीं हुआ है। हम इसका जो बचा हुआ पार्ट है ये आपको नेक्स्ट वीडियो में पढ़ाएंगे। तब तक के लिए पढ़ते रहिए और देखते रहिए हमारे कल्याणी आईएएस अकेडमी के सभी वीडियोस जो आपको mppsc mains exam में सफलता दिलाने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। Thanks for watching.